हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को बेबी nappy बनाना बताऊंगी। ये nappy इतनी कंफर्टेबल रहेगी कि बेबी की कमर से कभी नीचे नहीं फिसल के आएगी। इसको बनाना बहुत आसान है, लेकिन ये कुछ ट्रिक्स हैं जिनकी वजह से आपकी nappy बिल्कुल टिकी रहेगी बेबी के कमर पे। तो बेबी nappy बनाने के लिए पहले तो आपको कॉटन का कोई भी कपड़ा लेना होगा, हार्ड नहीं, बिल्कुल सॉफ्ट सा। तो ये मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है और ये कपड़ा हमारा लगभग आधा मीटर है और पूरे पने की चौड़ाई मैंने ली है। इस कपड़े में हमें दो nappy बनाना होगा। तो ये nappy आपको ज़ीरो से लेके सिक्स मंथ तक के बेबी के लिए आप यूज़ कर सकती हैं। तो इसकी लंबाई है साढ़े सोलह इंच। अगर nappy आपको बनाना है तो लंबाई चौड़ाई आपको सेम लेनी होगी, तो हम चौड़ाई भी साढ़े सोलह इंच ही लेंगे, क्योंकि इसके लिए हमें बिल्कुल चौकोर कपड़ा कट करना होता है। तो इस तरह से मैंने साढ़े सोलह इंच दूसरी साइड से भी नाप करके यहाँ पर निशान लगा दिया है। ये निशान लगाने के बाद फिर हमें कपड़े को ट्रायंगल शेप में फ़ोल्ड करना होगा। तो हम देखेंगे कि हमारा कपड़ा बिल्कुल उसी निशान पे गया है जहाँ पर मैंने निशान लगाया है। तो अगर आप निशान ना लगाएं तो भी आप इस तरह से ट्रायंगल शेप में कपड़े को फोल्ड करके इसको कट कर सकती हैं। तो यहाँ से पहले हम कपड़े को कट कर लेंगे। तो यहाँ से कपड़े को मैंने कट कर दिया है। एक nappy की मैंने कटिंग कर ली है। अब सेम साइज़ से दूसरी nappy की भी हमें कटिंग कर लेनी है। इस तरह से आप देख सकती हैं कि कपड़ा बिल्कुल चौकोर चौकोर शेप में है। तो अब दूसरी वाली nappy की भी हम कट कटिंग कर लेंगे। कपड़े को बिल्कुल बराबर रखना होगा, थोड़ा सा भी इधर उधर करेंगे तो हमारी nappy की लंबाई चौड़ाई में थोड़ा सा फ़र्क आ जाएगा, जो कि हमें सिलाई में दिक्कत करेगा। तो इसलिए हमें बिल्कुल चौकोर कपड़ा ध्यान से कट करना होगा। तो दो nappy की मैंने कटिंग कर ली है। कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि हमें इसी तरह से फोल्ड करके सिलाई करना होता है। तो इस तरह से देखिए दोनों कपड़े को मैंने फोल्ड करके रख दिया है। अब इसमें हमें छोटी-छोटी सी पट्टी यानी कि पतली पतली पट्टी सिलाई करके हमें यूज़ करना होगा लगाने के लिए। तो उसके लिए भी कपड़ा कपड़ा कट करना होगा। तो यहाँ से हम पहले कपड़े की चौड़ाई दो इंच पर नाप करके निशान लगा देंगे। और हमें ये कपड़े की जो पट्टी होती है वो चार इंच की तैयार करनी होती है। तो हम दोनों के लिए आठ इंच की टोटल लंबाई नाप करके हम निशान लगा करके कट कर लेंगे। तो यहाँ से मैंने आठ इंच पर निशान लगा दिया है। अब इस कपड़े को हम कट करके अलग कर लेंगे। बाकी का कपड़ा जो हमारा है वो बच गया है, तो उसे हमें कहीं भी नहीं यूज़ करना है, बस इस कपड़े को हमें यूज़ करना है। तो इस कपड़े को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई तो लगा ली है। अब इसको हमें हाफ हाफ कट करना होगा। तो इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसको दो भाग में कट कर देंगे।
यहाँ से मैंने इसको दो भाग में कट कर दिया है। अब दोनों के लिए हमें एक एक स्ट्रिप तैयार हो गई है। अब ये वाला कपड़ा वापस से लेंगे जो कि मैंने कट किया था, तो इस तरह से हमें खोल करके कपड़े को रख लेना होगा और फिर एक पट्टी को हम लेंगे और यहाँ पर हम इसे रख देंगे। इस तरह से रखने के बाद दूसरी साइड से हम कपड़े को लाएंगे और उसी पर हम इस तरह से सेट करके रख देंगे। अब यहाँ से सिलाई लगाएंगे, यहाँ से यहाँ तक, फिर थोड़ा सा खुला हुआ छोड़ेंगे, फिर यहाँ से सिलाई लगा देंगे। ध्यान रहे कि जो पट्टी हमने रखी है वहाँ पर हमें मजबूत सिलाई लगानी है। दूसरे वाले कपड़े को तो मैंने सेम तरीके से फोल्ड किया है, बस हम थोड़ा सा इसे इस तरह से कपड़े को खोलेंगे और यहाँ पर इस पट्टी को हम रख देंगे और फिर यहाँ पर सेट कर देंगे। फिर सेम तरीके से हमें इस पर भी सिलाई लगा देना है, थोड़ा सा खुला हुआ छोड़ के। तो दोनों की मैंने सिलाई लगा करके कंप्लीट कर ली है। दोनों की सिलाई लगाने के बाद मैंने थोड़ा-थोड़ा खुला हुआ पार्ट छोड़ा है, तो वहाँ से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे। तो इस तरह से हमें अपने हाथों से ही कपड़े को इस तरह से सीधा कर लेना है। दूसरी साइड से भी हम दूसरे का कोने को बाहर निकाल करके इसको सीधा कर लेंगे और जो छोटी सी पट्टी मैंने लगाई है उसको यहाँ से इस तरह से पकड़ के खींचेंगे तो यहाँ का कोना अपने से बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बन जाएगा। तो दोनों को हम सेम तरीके से सीधा कर लेंगे, इस वाले को भी। तो दोनों को लगभग मैंने सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद अब इन दोनों के कोने को हम नुकीला बनाएंगे। तो उसके लिए हम कोई भी ऐसा टूल लेंगे जिससे हमारा कपड़ा अच्छे से इसका कोना फिनिशिंग के साथ बन जाए। तो ये मैंने लिया है, बिल्कुल नुकीला सा है, इसी से हम सभी के कोनों को अच्छा सा बना लेंगे। तो ये देखिए, इसका भी कोना मैंने फिनिशिंग के साथ बना लिया है। दूसरे वाले को भी हम सेम तरीके से सेट कर लेंगे। तो ये बनाने के बाद अब हमें इसको इस तरह से रख लेना होगा। और ये जो मैंने खुला हुआ पार्ट छोड़ा था इसे हमें अच्छी से कपड़े को दोनों को एक साथ सेट करके इस पर हमें सिलाई लगा लेना है, तो ताकि ये बंद हो जाए। और ये वाली पट्टी इस तरह से करके यहाँ पे फोल्ड करके इस पर हमें मजबूत सिलाई लगानी है। दूसरे वाले को भी हम सेम तरीके से यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और इस पट्टी को हम फोल्ड करके यहाँ पर हम मजबूत सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए, दोनों की मैंने सिलाई लगा करके कंप्लीट कर ली है। अब ये सिलाई लगाने के बाद ये हमारा nappy तो रेडी हो गया है। लोग इतना ही बना करके छोड़ देते हैं, लेकिन इसकी फ़िटिंग के लिए अब हमें क्या करना है, इस तरह से कपड़े को फोल्ड करना है और यहाँ पर हमें निशान लगाना है। तो ये सेंटर में मैंने निशान लगा दिया है। ये निशान लगाने के बाद अब यहाँ पर हमें चार पांच चुनट लगाना होगा। इस तरह से छोटा-छोटा चुनट हम लगा देंगे और इस पर हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई भी दो तीन बार लगा देंगे ताकि मजबूत हो जाए। सेम तरीके से दूसरे वाले में भी हम सेंटर में निशान लगाएंगे।
निशान लगाने के बाद यहाँ पर भी हम सेम तरीके से चुनट बना लेंगे। तो दोनों में हम एक सेम तरीके से चुनट बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने चुनट बना लिया है। ये चुनट हमारे बेबी की को पहनाने के लिए बहुत काम आता है। ये बेबी के कमर की फिटिंग के लिए बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। इस तरह से आपको पहना करके यहाँ पे हमें गांठ लगानी होगी, जिससे हमारे बेबी की nappy बंधी रहेगी। तो इस तरह से आप देख सकती हैं, कभी भी पीछे की साइड से आपका फिसलेगा नहीं। अगर आप चुनट नहीं लगाएंगे तो बार बार आपकी nappy नीचे आएगी। तो उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपने अच्छी तरह से nappy बनाना सीख ही लिया होगा। उम्मीद है कि यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे LIKE करें, SHARE करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।